यदि आपने कोई ओरल दवा जैसे tablet या capsule ली है तो आपने दवा के नाम के आगे अलग अलग अक्षर जैसे SR, ER और CR देखे होंगे। आप सोच रहे होंगे कि उनका मतलब क्या है और क्या ये दवा के काम करने के तरीके को बदल देते हैं। ये अक्षर एक modified release dosage form को दर्शाते हैं। नमस्ते, मैं हूं आपकी Pharmacist Ashwini और आज हम बात करेंगे modified release dosage forms के बारे में। दवा के कई अलग अलग dosage forms होते हैं और हर एक dosage form में आपके इंडिविजुअल नीड्स के अनुरूप यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, साथ ही लाभ और कमियां भी। यही बात modified release dosage form के लिए भी लागू होती है, जो आपके शरीर में दवा के रिलीज़ होने के तरीके को बदल देती है। इस वीडियो में हम अलग अलग modified release dosage form का रिव्यू करेंगे और वो आपके शरीर में कैसे काम करते हैं, साथ ही उन्हें लेने का सबसे अच्छा तरीका भी देखेंगे। सबसे आम oral dosage form immediate release दवा है। हालांकि कुछ अपवाद है। एक IR दवा आमतौर पर शरीर में प्रवेश करने के तुरंत बाद घुल जाती है और थोड़े समय के लिए बहुत तेज़ी से काम करती है। IR दवाएं एब्जॉर्ब हो जाती है और जल्द ही अपने पीक लेवल पर पहुंच जाती है। जैसे ही आपका शरीर इसे हटा देगा, दवा का स्तर कम हो जाएगा। इसे डोज लेने के बाद आपके शरीर में दवा का स्तर अलग अलग हो जाता है। कुछ दवाओं के लिए इसका मतलब ये हो सकता है कि आपके शरीर में दवा की स्थिर मात्रा बनाए रखने के लिए एक ही दिन में आपको कई डोज लेने की आवश्यकता होगी। एक एक्सटेंडेड रिलीज दवा को आमतौर पर उसके नाम के अंत में ER या XR के नाम से लेबल किया जाता है। जिन दवाओं में ER फॉर्म होते हैं उनके उन्हें शरीर में लंबे समय तक बनाए रखने के लिए डिज़ाइन किया गया है। इसे IR वर्जन की तुलना में दवा को कम बार लिया जा सकता है, इसलिए आप दिन में तीन या चार के बजाय केवल एक या दो ही खुराक ले सकते हैं। कई अलग अलग दवाओं में ER रूप होते हैं, जैसे वेनलाफैक्सिन ER। ये ER एंटी डिप्रेसेंट प्रतिदिन एक बार लिया जाता है, जबकि वेनलाफैक्सिन IR जिसे प्रतिदिन दो या तीन बार लिया जाता है। एक्सटेंडेड रिलीज ये शब्द आमतौर पर एक अम्ब्रेला टर्म के रूप में उपयोग किया जाता है और इसमें ऐसी दवाएं शामिल हो सकती है जो सस्टेन जो सस्टेन या फिर कंट्रोल्ड दोनों ही दोनों होती है, क्योंकि ये दोनों की वजह से कम बार डेली डोज ले सकते हैं। सस्टेन रिलीज दवाओं को आमतौर पर उनके नाम के अंत में SR के साथ लेबल किया जाता है। ये दवाएं tablet या फिर capsule से capsule से दवा के निकलने के समय को बढ़ा देती हैं ताकि आपको लंबे समय तक दवा का लाभ मिलता रहे। इसका मतलब है कि आपको दिन भर में कम बार खुराक लेने की आवश्यकता हो सकती है। इसका एक उदाहरण है कैलन SR, जिसे प्रतिदिन एक बार दिया जाता है, जबकि इमीडिएट रिलीज फॉर्म के डोज को प्रतिदिन तीन बार दिया जाता है।
कंट्रोल रिलीज दवा को आमतौर पर उसके नाम के अंत में CR के साथ लेबल किया जाता है। CR दवा एक विशिष्ट टाइम ड्यूरेशन के लिए आपके शरीर में दवा के स्तर को स्थिर बनाए रखने के लिए एक विशिष्ट दर पर एक्टिव इंग्रेडिएंट रिलीज़ करती है। CR दवा लेने के बाद दवा के स्तर पर अधिक सटीक नियंत्रण रहता है और दिन भर में कम बार दवा लेने की आवश्यकता ही होती है। एम्बियन CR जो कि एक नींद की सहायता की दवा है, वो एक ये एक CR दवा का अच्छा उदाहरण है। एम्बियन IR रात के अंत तक ख़त्म हो सकता है, जिसे कुछ लोगों को रात को उचित नींद नहीं मिल पाती। दूसरी ओर एम्बियन CR पूरी रात बेहतर नींद को बढ़ावा देने के लिए कंट्रोल रेट पर दवा रिलीज़ करता है। डिलेड रिलीज़ दवाएं ऐसी दवाएं हैं जिन्हें लेने के बाद एक्टिव इंग्रेडिएंट्स कुछ समय बाद रिलीज़ करने के लिए डिज़ाइन किया गया है, जो ये नियंत्रण करने में मदद कर सकता है कि ये शरीर में कहाँ रिलीज़ होता है, उदाहरण के लिए छोटी आंत में। यह आमतौर पर दवा के बहुत जल्दी टूटने से रोकने या संभावित दुष्प्रभावों को कम करने के लिए किया जाता है। कुछ DR दवा इलाज किए जा रहे क्षेत्र तक पहुंचने के लिए एक्टिव इंग्रेडिएंट्स को बड़ी आंत यानी कि कोलोन में जारी करने का कारण बनती है। उदाहरण के लिए सल्फासैलाज़ीन DR, ये एक दवा है जिसका उपयोग अल्सरेटिव कोलाइटिस के इलाज के लिए किया जाता है। ये एक ऑटोइम्यून स्थिति है जो कोलोन में सूजन का कारण बनती है। एंटेरिक कोटेड दवाओं को भी DR खुराक का रूप माना जाता है। इनमें एक विशेष फिल्म कोटिंग कोटिंग होती है जो उन्हें पेट में टूटने को टूटने से रोकती है। ये दवा को छोटी आंत तक पहुंचने तक रिलीज़ होने से रोकता है, जिससे पेट खराब होने जैसे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स को कम करने में मदद मिल सकती है। एस्पिरिन एक सामान्य दवा है जो EC फॉर्म के रूप में उपलब्ध है। ये समझना महत्वपूर्ण है कि कोई दवाई लेने के बाद वह कैसे रिलीज़ होती है या ताकि आप उसका अनुमान लगे लगा सके कि आपके शरीर आपका शरीर उसे कैसे रिएक्ट करेगा। उदाहरण के लिए एक IR दवा आमतौर पर मॉडिफाइड रिलीज दवा की तुलना में अधिक तेज़ी से काम करती है। इसके अतिरिक्त इसका तेज़ी से प्रभाव खत्म ही हो, होता है क्योंकि दवा लंबे समय की बजाय एक बार में ही पूरा एक्टिव इंग्रेडिएंट्स रिलीज़ कर देती है। Modified release dosage form को काम करना शुरू करने में अधिक समय लग सकता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि वो आमतौर पर अधिक धीरे धीरे एब्जॉर्ब होती है या फिर जब तक ये आपके शरीर में एक निश्चित क्षेत्र तक नहीं पहुंच पहुंच जाती वह तब तक टूटना शुरू नहीं करती है। और कुछ modified release dosage form जैसे कि E R, S R, C R ये लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट्स देते हैं। Modified release dosage forms आपका समय बचाने और कम डेली डोज की अनुमति देने में बहुत उपयोगी हो सकते हैं, लेकिन इनके कुछ नुकसान भी हैं। Modified release dosage form विशेष रूप से ER दवाएं IR रूप की तुलना में बहुत बड़े हो सकते हैं, जिससे कुछ लोगों को उन्हें निगलने में कठिनाई हो सकती है। वे अपने IR काउंटर पार्ट्स की तुलना में अधिक महंगे भी होते हैं।
और दवा की ओवरडोज की स्थिति में modified release dosage form को आपके सिस्टम से बाहर निकलने में अधिक समय लग सकता है, क्योंकि वे शरीर में लंबे समय तक रहने के लिए डिज़ाइन किए गए हैं। अंत में चूँकि अधिकांश modified release dosage forms को बदला नहीं जा सकता, जैसे काटना, विभाजन, विभाजित करना आदि, यदि कोई विशिष्ट शक्ति उपलब्ध नहीं है तो आपकी खुराक को एडजस्ट करना मुश्किल हो सकता है। अधिकांश modified release dosage forms को कुचलना, विभाजित या फिर चबाना नहीं जाना चाहिए। जब आप मॉडिफाइड रिलीज दवा काटते हैं तो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स बहुत तेज़ी से और इच्छित से अधिक कॉन्सेंट्रेशन से, से रिलीज़ हो सकता है, जो खतरनाक हो सकता है। दूसरे शब्दों में आपको एक ही बार में एक डोज मिलेगी जो आमतौर पर लंबे समय की सीमा में रिलीज़ की जाती है। इसके अलावा यदि tablet या फिर capsule को कुचल कुचल दिया जाए, विभाजित कर दिया जाए या फिर चबा दिया जाए तो ये दवा आपके शरीर में उचित स्थान तक नहीं पहुंच पाएगी। इसका मतलब है कि आपको दवा को का उचित प्रभाव नहीं मिल पाएगा। अपनी किसी भी दवा में बदलाव करने से पहले हमेशा अपने डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट से जांच लें। तो आज के इस वीडियो से हम ये सीखते कि दवा लेने को अधिक सुविधाजनक बनाने में मदद के लिए कई अलग अलग modified release dosage form उपलब्ध हैं। इनका उपयोग विभिन्न कारणों से किया जाता है, जैसे दिन में कम बार खुराक लेना, कुछ साइड इफ़ेक्ट्स को से बचना या फिर इलाज के लिए इलाज किए जा रहे एरिया को बेहतर ढंग से टारगेट करना। हालांकि वे इसे लेना अधिक सुविधाजनक बनाते हैं, वे आमतौर पर अधिक महंगे होते हैं और अगर सही तरीके से न लिया जाए तो अधिक खतरनाक भी हो सकते हैं। ये देखने के लिए अपने डॉक्टर से बात करें कि modified release dosage form पर स्विच करना आपके लिए सही है या नहीं। तो ये हो गई जानकारी modified release dosage form के बारे में। आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और मेरे चैनल Pharmacist Ashwini को ज़रूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं। बेल आइकन दबाने से जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगी इसका आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take very good care of yourself.